Hello students, how are you? I hope आप सबी बहुत ही अच्छे होंगे और आपने अपने अस्त सस्त तयार कर लिया होंगे और अपने बाड़ों को एक डम फिक्स कर लिया होगा क्योंकि कल से आपके लिए महायुद्ध की सुरुआता है और आपको इस महायुद्ध की धेर सारी बढ़ाईया और किसी प्रकार का और किसी मोटिवेस्टन की जरूरत ही नहीं है क्योंकि आप खुद पर एक मोटिवेस्टन हो आप वो कर सकते हो जो आप करना चाहते हो सिंपली कह सकता हूं कि मनजिले क्या है और रास्ते क्या है और हाउसले हो तो फिर फासले क्या है आप अपने जीवन में वो सब कर सकते हो, ये एक्जाम तो बहुत छोटा है फिर भी कल आप एक्दम confidence जाओगे और आपको किसी motivation की कोई जरूरत नहीं है आपका confidence level हाई होना चाहिए, आप depression का शिकार नहीं होगे आपने साल भर जो मेहनत किया है, कर उशी मेहनत को आपको दिखा करके आना है अब वो वक्त है, जो आपने सीखा है, जो आपके अस्त्र है, जो सस्त्र है, उसे डाल दो बिल्कुल भी confidence को lose नहीं करना है, high confidence पे रहना है over confidence में फिर भी नहीं जाना, लेकिन depression में भी नहीं जाना है आप कर सकते हो, आप करके आओगे, आप 100% कर सकते हो, क्योंकि आप अपने आप पे हो याद रखना बहाने वही बनाते हैं, जो अपने सपनों को सिद्दत से नहीं चाहते बहाने वही बनाते हैं, जो अपने सपनों को सिद्दत से नहीं चाहते You are a reader of your mind. Never lose your confidence. अपने confidence को मत خونا. अच्छे से जाना exam में रिफ्रेस होकर जाना, इन दम फ्रेस होकर के जाना, कोई tension नहीं लगना चाहिए आपके mind पर, बिल्कुल आराम से बैठना, as well as आपका कोई home exam, आपका कोई normal exam हो रहा है, ऐसे तो बहुत सारे एक्जाम आपको देने हैं जिस समय आपने यह सोचा है जिस समय आपने मांड में घडाला讲 कि बोईक्त ग। न करे कि आप एक एक्जाम्स है यह वह उस समय आते कुसंच सट довich भी घॱकौल भी भी बीप्रिशन्स सटेंगा क्योंकि आप और रे चैंपियंज और किसी मोटीवेशन की कोई दरूद नहीं क्योंकि आप खुद में एक मोटीवेशन सो डॉन्ट भी गो इन डिप प्रेसंस डॉन्ट भी टेक हाइज अरिना माइंड रात को अच्छी सी निन लेना और बेश्ट अपलक्स माई चाइल्ड बेश्ट अपलक्स झार युंग पौर साथ उन्ट पुर्णों कि दोल्ड टोसे सी वाइल के औरूसे ब SERज यूंग